मंजिल उन्हें मिलती है जिनके सपनों में जान होती है। पंख से क्या होता है, हौसलों से उड़ान होती है, हौसलों से उड़ान होती है। नमस्कार मित्रों, आज इस संस्कृत साहित्य की अगली क्लास में आप सबका बहुत बहुत स्वागत करते हैं। यदि आप पहली बार चैनल पर आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें जिससे कि सारी क्लासेज आपको पहुंच सकें। देखिए दोस्तों, आज हम बताने वाले हैं शूद्रक। शूद्रक के परिचय के बारे में बात करेंगे और इनकी जो रचना है उसके विषय में आपको कंप्लीट जानकारी दी जाएगी। इसके अलावा जितने भी आपके जो मोस्ट फैक्ट हैं वो सब यहाँ बताएंगे। इसके अलावा जितने भी पुराने पेपर्स में इनसे संबंधित जो भी क्वेश्चन आ चुके हैं उनको भी इसमें शामिल कर दिया गया है। कुल मिलाकर के यहाँ पर लगभग पूरा आपको मैटर मिलेगा, कहीं इधर उधर आपको देखने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी और बहुत आसान तरीका से मैंने नोट्स बनाए हैं। तो चलिए आज की क्लास शुरू कर लेते हैं दोस्तों। देखिए, अब चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो आज हम बात कर रहे हैं शूद्रक महोदय के बारे में। देखिए यहाँ पर स्क्रीन पर देख पा रहे हैं महाकवि शूद्रक के विषय में हम बात करेंगे। अब देखिए, मैंने आपको पहले भी कहा कि भाई संस्कृत साहित्य में जितने भी हमारे कवि हुए हैं उनका एकदम एग्जैक्ट समय नहीं है, कुछ लोगों के अलावा, ठीक है। बाकी का तो क्या लमसम है, लगभग जो हमारी रचनाएं इत्यादि हैं इनसे संबंधित जो भी शास्त्र इत्यादि हैं उनमें जो जानकारी हमें प्राप्त होती है उसके आधार पर ही निर्धारण करते हैं इनका समय, ठीक है ना। अब देखिए यहां पर हम इस शूद्रक की बात करें और शूद्रक के समय की बात करें तो इनका जो समय है वो यहां पर देखिए स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे 200 ईसा पूर्व से 300 ईसा पूर्व के मध्य माना जाता है। यही सर्वाधिक मान्य मतानुसार हम इसको कह सकते हैं, यानी सबसे ज्यादा लोग इसी मत पर सहमत हैं। हालांकि हालांकि दोस्तों अनुमानों से प्राप्त साक्ष्यों के आधार पर इनका समय 100 ईसा पूर्व से 300 ईसा पूर्व के मध्य माना गया है, लेकिन यदि हम सर्वाधिक मान्य मत देखें तो वो यही है आपका, कौन सा, 200 ईसा पूर्व से 300 ईसा पूर्व के मध्य इनका समय माना जाता है, ठीक है ना। आगे देखिए, आगे कह रहे हैं कि इतिहास में इनके और भी नाम मिलते हैं। अब इतिहास में इनके और क्या नाम मिलते हैं तो यहां से भी आपका प्रश्न बन जाता है। इनके नाम मिलते हैं शिमुख, एक है शिशुक, एक है सिंधुक, ये आदि नाम इनके मिलते हैं। शिमुक, शिशुक, सिंधुक, ये हमारे नाम मिलते हैं शूद्रक जी के। किसके हैं? शूद्रक जी के नाम इतिहास में ये मिलते हैं, ठीक है ना। ऐसे आगे बात करते हैं निवास स्थान की। इनका निवास स्थान कहां रहा है?
तो देखिए महाराष्ट्र या उज्जैन माना गया है इनका निवास स्थान। भी इन्हें दक्षिण भारतीय या फिर दाक्षिणात्य कहा गया है, क्योंकि इनका जो जन्म स्थान महाराष्ट्र उज्जैन माना गया है, इसीलिए इनको क्या कहा गया है, दक्षिण भारतीय या फिर दाक्षिणात्य माना गया है इनको। समझ गए बात? तो ऐसे करके ये फैक्ट आपको ध्यान में रखने हैं। इनमें से सवाल यदि आता है तो आपका गलत नहीं होना चाहिए, किसी भी तरह से सवाल पूछा जा सकता है। ठीक है, आगे चलिए दोस्तों। चलिए दोस्तों आगे हम बात करते हैं। जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, शूद्रक ने अश्वमेध यज्ञ किया, अश्वमेध यज्ञ किया। अब ये प्रश्न आपका आ सकता है कि शूद्रक के द्वारा कौन सा यज्ञ किया गया, तो उत्तर होगा आपका अश्वमेध यज्ञ किया गया। शूद्रक के द्वारा अश्वमेध यज्ञ किया गया, ऐसे आपको यहां ध्यान रखना होगा। ठीक है, आगे कह रहे हैं कि इनकी एकमात्र रचना मृच्छकटिकम है। मृच्छकटिकम जो कि बहुत ही फेमस रचना है इनकी, मृच्छकटिकम। ठीक, यह दस अंकों का प्रकरण है, इसमें टोटल दस अंक हैं और यह प्रकरण विधा के अंतर्गत माना जाता है मृच्छकटिकम ग्रंथ। ठीक है ना, ऐसे। अब देखिए इनसे संबंधित एक फैक्ट और है दोस्तों, वो हमने लिखा नहीं लेकिन एक बार आप सुन लीजिए। ऐसा बताते हैं कि पुत्र देवमित्र के दरबार में रहने वाले रौमिल्य व सौमिल्य की देखरेख में पुत्र के राज्याभिषेक के अवसर पर शूद्रक सौ वर्ष व दस दिवस की आयु में अग्नि में प्रवेश कर गई। ऐसी जानकारी शास्त्रों से प्राप्त होती है, इनके ग्रंथों से प्राप्त होती है। मित्रों लिखा हुआ प्राप्त होता है, लब्ध्वा आयु शतावधम दस दिवस सहितम शूद्रको अग्निम प्रविष्ट, इस तरह से लिखा हुआ प्राप्त होता है। ठीक है, आगे देखिए, तो अब आपको ध्यान रखना है कि इनकी एकमात्र रचना है मृच्छकटिकम। ये प्रश्न बहुत बार पूछा गया है कि मृच्छकटिकम किसकी रचना है, शूद्रक की कौन सी रचना है, ऐसा प्रश्न आपका आ चुका है। और इसमें कुल कितने अंक हैं, एक प्रश्न आया है इसमें से कि यह किस विधा के अंतर्गत आता है। ये ग्रंथ मृच्छकटिकम ग्रंथ आपका प्रकरण विधा में आता है, प्रकरण। अब प्रकरण के लिए दस अंक तो चाहिए, ठीक है ना। ऐसे आगे चलिए, आगे कह रहे हैं देखिए नामकरण का आधार, यानी जो मृच्छकटिकम इनका ग्रंथ है इसका नामकरण का जो आधार है वो छठा अंक माना जाता है।
कौन सा? छठवां अंक माना जाता है, जिसका नाम प्रवहण विपर्य है। यानी जो हमारा मृच्छकटिकम है, उस मृच्छकटिकम में छठवां अंक जो है उसका नाम है प्रवहन विपर्य। इसी के आधार पर इसका नामकरण किया जाता है। ठीक है, ग्रंथ का नामकरण किया जाता है इसके आधार पर। कैसे किया जाता है? मृदः शकटिकम। देखो इसका यदि हम विच्छेद करते हैं मृच्छकटिकम का, तो मृदः शकटिकम इति मृच्छकटिकम, मृत शकटिकम, मृत यानी मिट्टी होता है, अर्थात मिट्टी की गाड़ी, ऐसा अर्थ निकलेगा। मृच्छकटिकम का मतलब होता है मिट्टी की गाड़ी, ठीक है ना। तो इसका नामकरण आपका किस आधार पर हुआ है? छठवें अंक के आधार पर, जिसका नाम प्रवहन विपर्य है। ऐसा आपको ध्यान रखना है, यहां से प्रश्न आपका बन सकता है। ठीक है, आगे देखो अन्य नाम बता रहे हैं इसके कि इसके अन्य नाम और क्या कहे गए हैं। संकीर्ण प्रकरणम, ऐसा इसका नाम मिलता है। संकीर्ण प्रकरणम कह रहे हैं कि इसमें स्वकीया और साधारण नायिका तथा चोरी, डकैती, मारकाट, ठीक है, गा, गाणिका आदि का वर्णन करने के कारण इसे संकीर्ण प्रकरण के अंतर्गत रखा गया है। इसके बाद में सामाजिक रूपक या प्रकरण भी इसको कहते हैं, क्योंकि समाज के सभी वर्गों का इसमें वर्णन प्राप्त होता है। अनेक पात्रों का वर्णन करने के कारण इसे सर्वाधिक पात्र चरित्र चित्रण रूपक भी कहा गया है। तो ऐसे आपको ये हमने छोटे-छोटे फैक्ट बताए हैं जो एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, इसलिए आप इनको अच्छे से सुनिए, आप इनको अच्छे से देखिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, अपने दोस्तों को शेयर करना। वीडियो अच्छा लगता तो एक लाइक तो आपका बनता ही है दोस्तों। लाइक करने में और सब्सक्राइब करने में आपका कोई खर्च नहीं होता है, इसलिए ये काम आप जरूर करें। चलिए आगे देखते हैं मित्रों। देखिए मित्रों, आगे बता रहे हैं कि ये किस विधा के अंतर्गत है, तो हम पहले ही बता चुके हैं कि ये प्रकरण विधा के अंतर्गत आता है, यानी Mrichchhakatikam नाटक जो है ये प्रकरण के अंतर्गत आएगा। हमने कहा कि जो रूपक है वो दस प्रकार के हैं, उनमें हमारा एक प्रकार प्रकरण भी है, प्रकरण। तो ये हमारा प्रकरण के अंतर्गत आएगा। अंक की बात करें तो इसमें टोटल दस अंक हैं और श्लोक की बात करें तो इसमें तीन सौ अस्सी श्लोक हैं। यदि प्रश्न आता है कि Mrichchhakatikam इत्यत्र कति श्लोकाः या Mrichchhakatikam इत्यस्मिन् ग्रंथे कति श्लोकाः, कितने श्लोक हैं, उत्तर होगा तीन सौ अस्सी श्लोक।
अब बात आती है कुल पात्रों की कि भाई इस नाटक के अंदर टोटल कितने आपके पात्र हैं, तो याद रखना बत्तीस पात्र हैं। कितने? बत्तीस पात्र हैं टोटल। अब बत्तीस पात्रों के अंदर पच्चीस पात्र तो पुरुष पात्र हैं और सात पात्र स्त्री पात्र हैं। समझ गए? ऐसे आगे है जो मोस्ट है आपका, बहुत बार प्रश्न आया है, नायक कौन है? मृच्छकटिकम का नायक कौन है? ठीक है, तो नायक है चारुदत्त। कौन है? चारुदत्त। मृच्छकटिकम का नायक चारुदत्त है। एक सवाल ये भी आया है कि मृच्छकटिकम का नायक किस प्रकार की प्रवृत्ति वाला नायक है, किस प्रकार की प्रवृत्ति का नायक है, किस प्रकार की कोटि या किस प्रकार की श्रेणी का नायक है, ऐसा प्रश्न भी पूछा गया है और पूछा जा सकता है। तो आपको ध्यान रखना है, धीर प्रशांत प्रवृत्ति का नायक है चारुदत्त। धीर प्रशांत प्रकृति का नायक है। हम आपको नायकों के प्रकार पढ़ा चुके हैं, उनके बारे में डिटेल बता चुके हैं, नायिका के बारे में भी बता चुके हैं आपको। ठीक है, वो क्लास आप देखना, अवश्य आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। आगे है प्रतिनायक। यदि प्रतिनायक का सवाल आता है कि भाई प्रतिनायक कौन है, तो उत्तर देना होगा शकार। कौन है? शकार है। और शकार कौन है? राजा पालक का साला है। ठीक है, राजश्याल है ये, यानी राजा जो पालक हैं उनका साला है शकार। ऐसे आपको ध्यान रखना होगा। ठीक है, चलिए आगे देखिए दोस्तों, पर कुछ फैक्ट और हैं। चारुदत्त की पत्नी का नाम क्या है, ऐसा सवाल पूछा गया है, ये सवाल आया हुआ है। चारुदत्त की जो पत्नी है उसका नाम है द्यूता। क्या नाम है? द्यूता, धूता। ठीक है, धूता इसका नाम है चारुदत्त की पत्नी का। अब ये किस प्रकार की प्रकृति वाली है, तो स्वकीया नायिका है ये, स्वकीया नायिका। मैं आपको पढ़ा चुका हूं कि नायिका कौन-कौन सी होती है, तो याद रखना है चारुदत्त की पत्नी द्यूता है, जो कि स्वकीया नायिका प्रकृति की है। आगे है चारुदत्त का पुत्र, ये सेकंड ग्रेड में कई बार सवाल पूछा गया है। चारुदत्त का पुत्र कौन है, चारुदत्त के पुत्र का नाम क्या है, तो रोहसेन। ये चारुदत्त के पुत्र का नाम है रोहसेन, ये मोस्ट फैक्ट है। इसके बाद में चारुदत्त की दासी कौन है, रदनिका। ठीक है, या फिर ऐसे पूछ सकते हैं कि रदनिका है चारुदत्त की दासी। ऐसे पूछ सकते हैं रोहसेन है चारुदत्त का पुत्र। ठीक है, दूता है चारुदत्त की पत्नी, या फिर मिलान करने के लिए भी पूछा जा सकता है। ठीक है, आपस में मिलान करने के लिए, जैसे कि चारुदत्त की पत्नी, चारुदत्त का पुत्र, चारुदत्त की दासी, और आगे इनका नाम दे देंगे, आपस में मिलान करने के लिए पूछ लिया जाता है, तो आपको अच्छे से समझ में आएगा, तभी आप कर सकते हो। ठीक है ना, आगे चलिए, आगे बता रहे हैं नायिका। तो नायिका में उज्जैनी की वसंत सेना इसकी नायिका है भैया।
उज्जैनी की वसंत सेना इसकी नायिका है, एक्ट्रेस। और कहाँ की है? उज्जैनी की। नाम है वसंत सेना। ये भी मोस्ट है, ये भी आपका प्रश्न बनता है। कैसे बनता है? मृच्छकटिकम की नायिका कौन है? मृच्छकटिकम की नायिका है आपकी उज्जैनी की वसंत सेना। कौन है? वसंत सेना। अब ये वसंत सेना आपकी साधारण गणिका या वैश्या नायिका की प्रकृति के अंतर्गत आती है। साधारण गणिका या वैश्या नायिका की जो प्रकृति वाली हमारी एक्ट्रेस होती है उनके अंतर्गत आती है। आगे कह रहे हैं वसंत सेना की दासी का नाम मदनिका है। क्या नाम है? वसंत सेना की दासी का नाम मदनिका है। मदनिका। ऐसा भी प्रश्न बन सकता है कि मदनिका का संबंध है वसंत सेना की दासी, ऐसे आपको समझना है। ठीक, अब देखिए आगे देखते हैं, इसमें यह भी प्रश्न आपका आया हुआ है कि विदूषक कौन है, तो उत्तर देना होगा मैत्रेय है इसमें विदूषक। मृच्छकटिकम का विदूषक कौन है या Mrichchhakatikam नाटक के अंदर विदूषक का क्या नाम है, ऐसा सवाल एग्जाम में आया है, तो मैंने यहाँ पर फैक्ट के रूप में लिखा है। विदूषक है इसमें मैत्रेय। कौन है? मैत्रेय। रस की बात करें तो इसमें श्रृंगार रस है। कौन सा रस है? श्रृंगार रस। और गुण की बात करें तो देखिए मित्रों प्रसाद गुण है। मैंने गुण की क्लास भी ली है तो उसमें बता रखा है कौन कौन से गुण होते हैं। ठीक है, तो इसमें है आपका प्रसाद गुण। और रीति की बात करें तो लाटी रीति है। कौन सी है? लाटी रीति है, लाटी। इसके बाद में वृत्ति है आपकी कैशिकी। कौन सी वृत्ति है? कैशिकी। इनमें से कोई सवाल बन सकता है आपका, जैसे कि Mrichchhakatikam में कौन सा गुण है प्रधान गुण, तो प्रसाद गुण आएगा। और रीति की बात आएगी तो लाटी रीति आपको बताना होगा। प्रधान रस की बात पूछी जाएगी तो श्रृंगार रस आपको बताना होगा। एक है आपका न्यायालय का वर्णन किस अंक में प्राप्त होता है, तो उत्तर होगा नौवें अंक में। नौवां अंक जो है उसमें न्यायालय का वर्णन दिया गया है। ठीक है, न्यायालय का अभी मैं बताऊंगा, थोड़ा सा कथानक जब बताऊंगा तो मैं आपको संक्षिप्त में इसकी जानकारी समझाऊंगा कि इसमें होता क्या है, कथा वस्तु क्या है, वो मैं बताऊंगा अभी। ठीक, तो यहाँ पर आपको ये फैक्ट ध्यान रखने, गुण, रीति, वृत्ति, न्यायालय का वर्णन, रस और विदूषक। इसके बाद में एक है आपका उपजीव्य। उपजीव्य तो इसमें काल्पनिक या लोक कथा आधारित उपजीव्य काव्य माना जाता है, यानी कि ये किस पर आधारित है, तो या तो काल्पनिक या लोक कथा आधारित, या फिर कह रहे हैं कि भास का दरिद्र चारुदत्तम जो है, भास जी का नाटक, उस पर आधारित माना जाता है, उस ये आपका उपजीव्य माना जाएगा इसका। ठीक है, Mrichchhakatikam के लिए ये उपजीव्य है, काल्पनिक या लोक कथा आधारित, या फिर भास का दरिद्र चारुदत्त जो नाटक है ये उपजीव्य के अंतर्गत आएंगे इनके। ठीक है, अब चलते हैं आगे।
यहाँ पर एक फैक्ट और कह रहे हैं कथा वस्तु के विषय में कि इसकी जो कथा वस्तु है वो किस प्रकार की है कथा वस्तु। तो कह रहे हैं कि आदर्शवादी न होकर के यथार्थवादी है कथा वस्तु इसकी। मृच्छकटिकम के अंदर आदर्शवादी कथा वस्तु नहीं है। कैसी है? यथार्थवादी कथा वस्तु है उसमें, यानी यथार्थ पर उसमें बात बताई गई है, यथार्थ के बारे में वहां पर ज़्यादा जानकारी आपको मिलती है। इसलिए आदर्शवादी न होकर यथार्थवादी कथा वस्तु है यहाँ पर। आगे कह रहे हैं चारुदत्त का पूर्ण रूप जो है वो मृच्छकटिकम में प्राप्त होता है। चारुदत्त का पूर्ण रूप मृच्छकटिकम के अंतर्गत प्राप्त होता है, ऐसा आपको ये ध्यान रखना होगा। आगे देखिए, यहाँ पर कुछ विशेष फैक्ट हैं हमारे इसी से संबंधित, यानी कि जो हमारा Mrichchhakatikam नाटक है इससे रिलेटेड हमारे कुछ फैक्ट हैं विशेष, जहाँ से एग्जाम में सवाल बनेगा और पहले भी पूछा गया है, तो वो सारे फैक्ट आपको अच्छे से समझना। मैं निश्चित रूप से कह सकता हूँ कि काफ़ी अच्छे से यहाँ पर नोट्स तैयार किए गए हैं, आपको अशुद्धियाँ नहीं मिलेंगी और जो भी फैक्ट बताया जाएगा वो मोस्ट ही बताया जाएगा आपको, हर लाइन से आपका प्रश्न बनेगा। आप एग्जाम देने के बाद खुद ही विश्वास करने लगोगे कि सर ने वास्तव में सही कहा, तो आप इसको पहले से ही पढ़ के तैयार रखो यार, ठीक है। चलिए देखते हैं विशेष फैक्ट। विशेष फैक्टों की हम बात करते हैं इस नाटक से संबंधित, जो हमारा Mrichchhakatikam नाटक है, इस नाटक से संबंधित कौन-कौन से विशेष फैक्ट हैं। सबसे पहला है कि इसमें सर्वाधिक प्राकृत भाषाओं का प्रयोग किया गया है, ये भी एक फैक्ट है। इसमें सर्वाधिक प्राकृत भाषाओं का प्रयोग प्राप्त होता है। इसमें बताते हैं कि सात प्रकार की प्राकृत भाषाओं का इसमें प्रयोग किया गया है। सात प्रकार की प्राकृत भाषाओं का प्रयोग, इतनी ज़्यादा किसी भी ग्रंथ में आपको नहीं मिलेंगे, इसीलिए कह रहे हैं कि इसमें सर्वाधिक प्राकृत भाषा का प्रयोग आपको मिलेगा। ये भी एक हमारा मोस्ट फैक्ट है, इसमें से भी आपका प्रश्न बन सकता है। आगे कह रहे हैं इसमें सभी प्रकार के पात्र हैं, सभी प्रकार के पात्र आपको मिल जाएंगे, सभी कैटेगरीज के पात्र आपको इसमें मिलेंगे। आगे कह रहे हैं कि बत्तीस पात्रों में से केवल छह पात्र ही इसमें संस्कृत बोलते हैं। इसमें टोटल बत्तीस पात्र हैं, हम आपको पहले ही बता चुके हैं। इन बत्तीस पात्रों में से केवल आपके छह पात्र ही ऐसे हैं जो संस्कृत में वार्तालाप करते हैं, संस्कृत में बोलते हैं। तो बाकी जो हैं वो प्राकृत भाषा में बात करते हैं। किसमें? प्राकृत भाषा में। ऐसे आपको समझना है, ठीक। आगे देखिए, आगे इसमें एक बात और ध्यान रखनी है, इसके प्रथम अंक में चारुदत्त की दरिद्रता का वर्णन किया गया है। पहला जो अंक है उस पहले अंक में चारुदत्त की जो गरीबी है, दरिद्रता है, उसका वर्णन आपको मिलता है इसमें।
ठीक है, इसके बाद में आगे देखिए, बहुत ही मोस्ट फैक्ट आपको बता रहा हूं जहां से एग्जाम में सवाल बनेगा। देखिए दोस्तों, यहाँ पर काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको बता रहा हूँ, यहाँ से एग्जाम में सवाल बनेगा और पहले भी ऐसा सवाल आया हुआ है। इसमें दो प्रणय कथाओं का वर्णन मिलता है, यानी कि इसमें एक साथ दो कथाएं चलें, चलेंगी आपकी, और कौन-कौन सी रहेंगी उसमें देखिए। एक है आपकी चारुदत्त और वासव दत्ता की प्रेम कहानी चलती है इसमें। ठीक है, एक तरफ तो इसमें चारुदत्त और वसंत सेना की कहानी चलती रहेगी और दूसरी तरफ मदनिका और शर्विलक की इसमें कहानी चलती है। अभी मैं कथानक समझाऊंगा तो उसमें आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा कि किस तरह से इन दोनों की प्रेम कहानी इसमें चलती है। ठीक, आगे चलिए दोस्तों। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पर कुछ फैक्ट मैंने, जो मोस्ट फैक्ट हैं एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, उनको मैंने यहाँ पर नोट किया है। देखिए, सबसे पहले है चारुदत्त की दरिद्रता का वर्णन आपको मिलता है प्रथम अंक में। ऐसे सवाल आ सकते हैं, ठीक है, एक आध बार ऐसे सवाल पूछे गए हैं। जो हमारा Mrichchhakatikam नाटक है उसके पहले अंक में आपको क्या मिलता है, तो इसमें मिलेगा चारुदत्त की दरिद्रता का वर्णन। आगे कह रहे हैं शर्विलक द्वारा चारुदत्त के घर में जो चोरी की जाती है वो कौन से अंक में होती है, वो होती है दोस्तों तीसरे अंक में। यानी कि, अ, चारुदत्त के घर पर जो, अ, आभूषण रखे रहते हैं उन आभूषणों की शर्विलक चोरी कर लेता है। कौन कर लेता है? शर्विलक। ठीक है, अब क्यों करता है वो मैं आपको बताऊंगा आगे। आगे करें गाड़ी का बदलना, प्रकरण का नामकरण इसी के आधार पर हुआ है। गाड़ी बदल जाती है छठवें अंक में, कैसे अभी मैं कथानक में समझाऊंगा। इसके बाद में न्यायालय का वर्णन आपको नौवें अंक में मिलेगा। न्यायालय का वर्णन मिलेगा आपको, पूरा सीन दिखाया जाएगा न्यायालय का। ये सवाल आया हुआ है न्यायालय वाला, तो नौवें अंक में मिलेगा। अब देखो न्यायालय और नवम अंक, तो आपकी इसमें नए आ रहा है न्यायालय में और नवम में भी नए आ रहा है, तो इससे भी आप इसको मैच कर सकते हैं। आगे है आर्यक पालक को मार करके राजा बनता है, किसमें? दसवें अंक में। दसवें अंक में जो आर्यक है वो पालक को मार देता है और फिर खुद राजा बन जाता है। ऐसे धूत संवाहक कौन है? बौद्ध भिक्षु। धूत संवाहक इसमें बौद्ध भिक्षु हैं। तो ये विशेष फैक्ट आपको अच्छे से याद रख लेना, ये इसमें से बिल्कुल निचोड़ है इसका पूरे इस, अ, नाटक का। अब आगे चलिए, जो बहुत ही मोस्ट जिसको हम कह सकते हैं एग्जाम में सवाल आ चुका है और इस बार भी आ सकता है, चाहे आप रीट की एग्जाम दो, फर्स्ट ग्रेड की एग्जाम दो, चाहे आप कॉलेज लेक्चरर किसी की भी दो, लेकिन यहाँ से फैक्ट आपका जो बता रहा हूं मैं, सवाल जरूर बनेगा। क्या है? Mrichchhakatikam के अंदर जो हमारे दस, अ, अंक हैं, इन दस अंकों के नाम, ऐसा सवाल आया हुआ है, इसलिए ये आपको अच्छे से याद रखने होंगे। दस अंकों के क्या-क्या नाम हैं ये आपको ध्यान रखना होगा। तो देखिए सबसे पहला हमारा अंक है, देखिए अलंकार न्यास।
क्या नाम है? अलंकार न्यास, पहला अंक है ये, तो नाम याद रखने पड़ेंगे। दूसरे अंक का नाम है द्यूत संवाहक। क्या नाम है? द्यूत संवाहक। तीसरा अंक है हमारा नाम है संधि विच्छेद। तीसरे अंक का नाम संधि विच्छेद। चौथा अंक है हमारा मदनिका और शर्विलक। मदनिका शर्विलक नाम है। क्या नाम है? मदनिका शर्विलक। और पांचवें अंक का नाम है दुर्दिन अंक। दुर्दिन अंक। पांचवें का नाम क्या है? दुर्दिन अंक। इसके बाद में है छठवां अंक। छठवें का नाम है प्रवाहन विपर्य, यानी कि गाड़ी का बदलना। क्या है? गाड़ी का बदलना। अब आगे देखिए अंक नंबर सात, तो सातवें अंक का नाम है आर्यकापहरण। इसके बाद में आठवां अंक है बसंत सेना मोचन, यानी कि गला घोंटना, बसंत सेना का गला घोंटना, वसंत सेना मोचन नाम है। और नौवां है हमारा व्यवहार, नाम क्या है? व्यवहार। नवे अंक का नाम है व्यवहार, ठीक है, या फिर न्यायालय। और दसवां और लास्ट है हमारा नाम है समाहार या उपसंहार। इस तरह से यहाँ पर हमने मृच्छकटिकम के जो दस अंक हैं उन सभी अंकों के बारे में आपको अच्छे से समझा दिया है कि उनका क्या नाम है। यहाँ से आपका एक सवाल जरूर बनता है, ठीक है। अब मैं आपको इसमें कथा वस्तु समझाता हूं दोस्तों कि इसकी कथा वस्तु क्या है। हमने आपको अंक बता दिए हैं, अब कथा वस्तु आप समझ लीजिए, शॉर्ट में आपको बता रहा हूं। देखिए, कह रहे हैं कि शकार के द्वारा पीछा करने पर वसंत सेना द्वारा चारुदत्त के घर में आभूषणों को न्यास रूप में रख देना, वसंत सेना द्वारा संवाहक को समझा करके बौद्ध भिक्षु बिना बनाना, मदनिका को छुड़वाने के लिए शर्विलक द्वारा चारुदत्त के घर में चोरी करना, मदनिका को शर्विलक द्वारा छुड़वाना, मदनिका को शर्विलक छुड़वा लेता है, वसंत सेना का पुनः चारुदत्त से मिलन। इसके बाद में अंधकार के कारण वसंत सेना का शकार की गाड़ी में बैठ जाना, यानी कि गाड़ी का यहाँ पर चेंज हो जाती है गाड़ी, गाड़ी का बदलना होता है। शकार द्वारा गला दबाना, वसंत सेना को संवाहक द्वारा बचाना, चोरी व हत्या का आरोप लगा करके चारुदत्त को फांसी सुनाना, आर्यक द्वारा पालक को मारकर राजा बनने पर चारुदत्त को मुक्त करना, चारुदत्त वसंत सेना का विवाह हो जाता है और इस तरह से सुखद मिलन होता है इनका। तो ये मैंने शॉर्ट में आपको कथा वस्तु समझाई है दोस्तों। तो इस तरह से आपको समझ में आ गया होगा कि MrichkatikAm Natak में क्या है, क्या कथा वस्तु है, कौन-कौन से इसमें विशेष फैक्ट हैं, जहां से एग्जाम में सवाल आ सकता है। अब एक फैक्ट और हमारा बचा हुआ है, सूक्तियाँ। सूक्तियों का एक सवाल आपका जरूर आता है, तो आपको स्क्रीन पर यहाँ सूक्तियाँ दिख रही होंगी। देखिए दोस्तों, ये रही। अब चलिए मित्रों आगे देखते हैं। हम सूक्तियाँ आपको बता रहे हैं, इसमें कौन-कौन सी मोस्ट सूक्तियाँ हैं जो एग्जाम में आ सकती हैं और पहले जो पूछी गई हैं उनको भी इसमें शामिल किया गया है। तो देखिए सूक्तियाँ, ये हमारी सूक्तियाँ लिखी हुई हैं। नंबर एक पे है सर्वम शून्यम दरिद्रस्य, सर्वम शून्यम दरिद्रस्य। ये एक हमारा इसमें एक श्लोक आता है जिसमें लिखा रहता है अपुत्रस्य गृहम शून्यम सर्वम शून्यम दरिद्रस्य, अर्थात दरिद्र व्यक्ति का संपूर्ण जीवन ही शून्य होता है। सर्वम शून्यम दरिद्रस्य, जो दरिद्र होगा, जो बेचारा गरीब व्यक्ति होगा, उसके लिए सब कुछ सुना हो जाता है। ठीक है, वैसे तो हम कहते हैं कि अपुत्र से गृहम शून्यम, अपुत्र से यानी बिना पुत्र के घर सूना होता है, लेकिन जो गरीब व्यक्ति है, जो दरिद्र व्यक्ति है, उसका तो संपूर्ण जीवन ही शून्य हो जाता है, ऐसा इसका मतलब है। अगली है इसमें सूक्ति, वैश्या शमशान सुमना इव वर्जनीय, वैश्या शमशान सुमना इव वर्जनीय, मतलब जो वैश्या या गणिका होती है वो शमशान की अप्सरा के समान ही त्याज्य होती है, उसका त्याग कर देना चाहिए, ऐसा यहाँ मतलब है। किसकी तरह? शमशान की अप्सरा के समान वो छोड़ने के योग्य होती है, त्यागने के योग्य होती है। तीसरे नंबर पर सूक्ति है सर्व सर्वत्रार्जवम ही शोभते, सर्वत्रार्जवम ही शोभते। इसका मतलब है आर्जव यानी सरल होता है बच्चों, सरल व्यवहार की हमेशा ही शोभा होती है, यानी सुशोभित होता है सरल व्यवहार। सरल व्यवहार ही हमेशा सुशोभित होता है, अर्थात सरल व्यवहार की हमेशा ही शोभा होती है, ऐसा इसका मतलब है। चौथे नंबर पे हमारी सूक्ति है रत्नम रत्नेन समगच्छति, रत्नम रत्नेन समगच्छति। इसका क्या मतलब है बताइए। इसका अर्थ हो जाएगा रत्नम से यहाँ मतलब है गुणवान, यानी गुणवान व्यक्ति गुणवान के साथ ही व्यवहार करता है, गुणवान व्यक्ति गुणवान के साथ ही व्यवहार करता है। पांच नंबर पे है ने कालमपेक्षते स्नेह, ने कालमपेक्षते स्नेह। इसका मतलब है कि जो स्नेह होता है वो काल की अपेक्षा नहीं रखता, समय यानी प्रेम समय की अपेक्षा नहीं रखता। प्रेम किसी भी समय हो सकता है, किसी भी उम्र में हो सकता है, यहाँ पर समय की कोई भी बाउंडेशन या अपेक्षा नहीं रखी गई है, ऐसा इसका मतलब है।
छठवें नंबर पे है न युक्तम पर कलत्र दर्शनम, न युक्तम पर कलत्र दर्शनम, अर्थात पराई स्त्री को देखना उचित नहीं है। इसलिए सभी देख लेना, अच्छे से सुन लो इसको, इसको आप सब लोग अच्छे से याद रखना। ये वो सूक्ति है ना, ये बहुत ही व्यवहारिक है कि न युक्तम पर कलत्र दर्शनम, दूसरों की स्त्री को देखना सही नहीं है, उचित नहीं है, पर कलत्र के दर्शन करना, देखना। आगे है ए पुत्र से गृहम शून्यम, बिना पुत्र के घर सूना है। ए पुत्र से गृहम शून्यम, बिना पुत्र के घर सूना माना जाता है। और फिर हमने पहले ही बता दिया नंबर एक पर, और जो गरीब होता है उसका तो जीवन ही शून्य हो जाता है, ऐसा। आठवें नंबर पे है सूक्ति साहसे श्री प्रतिवसति, साहसे श्री प्रतिवसति, अर्थात साहस में लक्ष्मी का निवास होता है, साहस में लक्ष्मी जी रहती है, ऐसा। सेकंड लास्ट है गणयति न शीतोष्णम रमणाभिमुखा स्त्रियः, अर्थात रति या प्रेम को चाहने वाली स्त्रियां सर्दी गर्मी की परवाह नहीं करती हैं। शीतोष्णम यानी जो प्रेम करने वाली स्त्रियां होती हैं, ठीक है, उनको सर्दी गर्मी की परवाह नहीं रहती है, चाहे सर्दी हो, गर्मी हो, तूफान हो, बरसात हो, कुछ भी हो, उसकी परवाह नहीं करती हैं फिर वो। आगे है निर्धनता प्र, प्रकामम अपरम षष्ठम महापातकम, मतलब क्या हुआ, यानी निर्धनता प्रकामम अपरम षष्ठम महापातकम, अर्थात गरीबी छठा महान पाप है, महापातक है, छठवें नंबर का महापातक है गरीबी। इस तरह से यहां पर हमने आपको सूक्तियां समझाई और उनका अर्थ भी बताया। अर्थ से क्या होता है कि हम अच्छे से याद कर पाते हैं और आपस में इनका कनेक्शन मूल ग्रंथ से हो जाता है। यदि इनका अर्थ याद रहेगा तो आप मृच्छकटिकम जो हमारा ग्रंथ है उससे इनको जोड़ के याद रख सकते हो। तो ऐसे करके हमारा आज का ये टॉपिक कंप्लीट हो जाता है। इसमें हमने आपको शूद्रक जी के बारे में बताया, पूरा परिचय, इसके बाद में नामकरण कैसे हुआ है, इसके बाद में इसमें मोस्ट फैक्ट कौन-कौन से हैं और इसमें जो हमारे दस अंक हैं उन दस अंकों का नाम क्या है, वो सारा कुछ बताया, कथानक क्या है, सूक्तियाँ, ये सारी चीज़ आपको बता दी हैं। कुल मिला के ये कि आपका ऑल ओवर कंप्लीट मैटर हो चुका है शूद्रक के विषय में। अब कोई भी सवाल आया तो इसमें से आपका मिल जाएगा, बशर्ते आपको ये सारी चीज़ें याद रहनी चाहिए। तो ऐसे करके हमारी क्लास हो जाती है दोस्तों। अगली क्लास में फिर आपसे मुलाकात करेंगे, लेकिन आपसे लास्ट में फिर कहना चाहेंगे कि चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और वीडियो को लाइक करना यार, और अपने दोस्तों को शेयर कर देना, जिससे कि हमें भी अच्छा लगेगा और अपने दोस्तों तक ये जानकारी पहुंच सकेगी, जिससे सभी को फ़ायदा मिल सके। दोस्तों सबके लिए अग्रिम शुभकामनाएं, धन्यवाद सबके लिए। जय हिंद, जय तु भारतम, जय तु संस्कृतम। नमस्कार।